खराब माहूल समाज में पैदा कर दिया गया है जदा फैसलिटी अलग चीज़ है और शिक्षा अलग चीज़ है शिक्षा पहले के जबाने में देखें पड़े तो शिक्षा गुरुकुलों में वहा करती थी वहाँ कोई फैसलिटी इतनी नहीं थी लेकिन शिक्षा के मांतर में संसकारों के मांतर में संसकार उस जमाने में जो गुरु देता था वो आज भी दे रहे हैं ग्रामीर शेत्रों में ऐसी है लेकिन फैसलिटी उपलब्द नहीं हैं, सहरी चेत्रों को छोड़ दीजिए, आप कुछ गिने चिरे स्कूलों को छोड़ दीजिए, जहां स्विधाओं के नाम पे बहुत कुछ है, लेकिन सिक्षा के नाम पे जीरो हैं, सिक्षा के नाम पे जीरो हैं, तो मैं कहुंगा कि सिक विलास्ता का जीवन जीने के लिए नहीं ये गौवर्मेंट ने बहुत गर्वत कदम उठाया है जिसको तराशना चाहते हम तो वो घदे गोडे सब एक जैसे हो गए पढ़ाई का सिक्षा का इसतर गिरा है पहले सिक्षा जैसे पास होने वाला बच्चा था वो ही पास हुआ करता था गर कमजोर है तो उसको सप्लेमेंटरी या एक्स्टा क्लास लगा करके उसको तयार किया जाता था आज वो नहीं है बच्चा तयार इसलिए नहीं करता है कि प बहुत ज्यादा सामना करना पड़ रहा है टीचर कोई दुस्मन तो होता नहीं है बिल्कुल डराना और धमकाना जिस प्रकार खुमार मटका बनाता है तो उपर से थाप लगाता है लेकिन अंदर से सहारा लगाता है ठीक गुरू भी वैसा ही काम करता है कि उपर से धमकाएग डराएगा पिटाई भी कर देगा लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो उसको साररिक्षति पहुंचा है ऐसा नहीं है लेकिन ये गौर्मेंट ने जो ये नियम इन पत्तरकारों की महरवानी से पत्तरकार छोटी-छोटी बातों को बढ़ा चरा करके पेस करते हैं और गुरू के ख बिल्कुल सभी को दिखाना चाहिए बहुत अच्छा है ये प्रोग्राम और इससे गुरू को सम्मान मिलेगा हैं तो मैं तो सभी स्कूल डायरेक्षर शे निवेदन करता हूँ कि आप सभी इस अनमोल से जुड़ें और सब को बच्चों को दिखाएं वहाँ पैसा ज़्यादा मिलता है प्राइवेट स्कूलों में पैसा भी पूरा नहीं देते हैं क्योंकि उनके पास इतना बजट नहीं है लेकिन मैनत को अच्छी करवाते हैं आज भी माननिये शिक्षा मंत्री महोदे ने मेरिट बंद करके और गवर्मेंट को उच्छ गवर्मेंट स्कूलों में वो बात नहीं है ने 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 आज कल क्या है हर माबाप ये चाहता है मेरा बच्छा अवल आए अब संभव नहीं है अवल पे एक आएंगे दो आएगा तीन आएगे सारी अवल तो लानी सकते इसकूर वड़ा भी निला सकता तो हर माबाप की ये भ कोचिंग भी बेजएगा कैसे भी अपने बच्चे को सब सर्ष देखना चाहता है तो वो संभव नहीं है क्योंकि उसमें सबी तो अगर सारी मेरिट बनगे सारी कलेक्टर बनगे तो पिर नीचे के डर्रे सारी बिगड़ जाएंगे इसलिए मैं कहूंगा कि ये कोचिंग औ इसकूल वालों को गवर्मेंट ने कोई अधिकार ऐसा नहीं दिया है सब जगे गारजिन को सर्ष देख माना है उच्च माना है गारजिन ही सर्वे सर्वा है इसकूल वाले विचारे कई बार हमारी फीश डूब जाती है हैं गारजिन ये करते हैं हम ओपिस में सिकायत करेंगे आपकी हमारी पास डियो के पास सिकायत हो जाती है डियो सिदा सिदा आदिस कर देता है तुरंत प्रभाव से टीशी देदो आपको किसी का भविश्य बिगाडने का दिकार नहीं है हम सुरू से लेकर के बच्चों को हैं और फीस नहीं दे पारा है गारजिन चलो हम अगली साल तक के वेट कर लेते हैं अगली साल देगा फिर वो टैंथ पास आउट हो जाता है फिर भी टीशी मार्शिट के लिए गौवर्मेंट से सरकारी स्कूलों से दबावा जाता है अगर नहीं आप किसी का भविश्य न होता है कि आपने साब भविश्य नहीं बिगाड सकते आप बच्चे को आगे बढ़ने से रोक नहीं सकते तो यह गौवर्मेंट हमें बताएं कि हम करें तो क्या करें हमने सिक्षा दी है पैसा नहीं है गारजिन के पास चलो भाई ठीक है इस साल नहीं है अगली साल देंगे अगली साल भी देने के मूड बे गारजिन नहीं होता है और फिर यह कोट का सहारा लेकर के या एज्यूकेशन डिपार्टमेंट का सहारा लेकर के और हमारे पर दबाव बना करके और टीशी ले ली जाती है और बच्चे को आगे पढ़ाया जाता है यहाँ प्राइवेट उ से हम गवर्मेंट सुड़ती नहीं बिलुकुल मन से प्रियास करूंगा जितना प्रियास मेरे सहोग बनेगा उतना सहोग भी करूंगा और अगर वास्तम में अखिकत यह है कि गवर्मेंट को भी बैठना चाहिए और यह फिलम देख करके निरना करना चाहिए कि दोसी हम है यह गवर्मेंट का ढर्रा या फिर गार जिन इतना हावी होता जारा है यह उचित नहीं है बहुत बहुत बदाई देना चाहूंगा ऐसे प्रोग्राम करते रहना चाहिए और यह इन लोगों को आगे बढ़ करके समाज की वास्तम की स्थिति जन्ता के सामने रखनी चाहिए मैं सभी से निवेदन करना चाहता हूँ कि सभी स्कूल वाले डारेक्टर अपने अपने बच्चों को लेकर के ज्यादा ज्यादा बच्चों को लेकर के इस अन्वोल फिलम को दिखाएं क्योंकि इसमें टीचर के सम्मान के प्रति बताया गया है